अब ही हम लोग देखेंगे एक amazing price में 2BHK का 60 गज का flat, lift और car parking के साथ, एक बहतरीन interior के साथ, बहतरीन location में और इस price में इस तरह का flat सिर्फ और सिर्फ सानवी estate ही दे सकता है और हमारे चैनल पर ही मिलेगा मैं यह नहीं कहता कि मेरे पर यकीन किजे आप खुद विजिट करिये, आपको इस बात का बिलकुल यकीन हो जाएगा कि जो हम लोग बोलते हैं वही चीज डिलीवर करते हैं नमस्कार मैं मुकेश कुमार स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल सानवी estate इंडिया प्राइवेट लिम्टेट पे जिस फ्लाट पर हम लोग खड़े हैं इसकी लोकेशन मोहन गार्डन द्वारका मोर्ट नियु देली है बहुत ही बहतरीन पराइस मैंने शुरू में भी बताया है अमेजिंग पराइस के साथ सिर्फ 20,90,000 रुपया में ये फ्लाट आपको कार पाकिंग और लिफ्ट के साथ मिल जाता है आप इस पे 80-85% तक लोन ले सकते हैं और मेट्र सेशन से अगर मैं बात करूँ तो तकरीबन 1-7 किलोमीटर की दूरी है इसकी मेट्र सेशन से बढ़ हां घर के बाहर निकलते ही मेट्र तक जाने के लिए जो आपको कन्वेंस मिलेगा वो इरिक्षा है और चो है कैब है अगर मैं इरिक्षा की भी बात करूँ तो इरिक्षा वाले 10 रुपे लेंगे और वो आपको मेट्र तक ड्रॉप कर देंगे तो जो small family एक budgeted flat ढून रहे हैं उनके लिए इससे बेहतर इससे bitter flat नहीं हो सकता तो चलिए देख लेते हैं हमेशा की तरह अपने building का front elevation, parking और फिर हम लोग देखेंगे flat का inside view आई हम लोग आच चुके हैं अपने flat के अंदर एक floor पे तीन flat बनाए गए हैं एक 3BSK का flat है जिसकी वीडियो अलड़ी हमने upload कर रखी है और दो आपको 2BSK का flat मिल जाता है टोटल इस building में 12 flat है जैसे हमेशा मैं अपने flat का overview देता हूँ आज भी हम आपको वैसे ही दिखा रहे हैं यहां हम खरे हैं यह हमारा drawing का area है इस तरफ आपको kitchen complete ventilated मिल जाता है सामने balcony है इस bedroom के साथ आपको balcony मिलते है और attached washroom मिलता है और एक bedroom हमारा यहां है इसके साथ भी attach washroom मिल जाता है अभी हम लोग अपने drawing room में खरे हैं और again जैसा मैंने पहले भी बताया था amazing price में किसी भी drawing room में dining और drawing दोनों का space नहीं मिल सकता 20,90,000 में और car parking lift के साथ आप दिखिए अगर मैं इधर का space दिखाऊं तो हलांकि YouTube U type में यह drawing room है वो बनाया गया है यहां L type में आप sofa लगा सकते हैं बीच में आपका coffee table आ जाएगा और इस तरफ यह जो space है आपका यहां आप जो dining table है वो लगा सकते हैं एक बहुत ही बहतनी 3D wall paper यहां पर यूज किया गया है और यहां आपको split AC के लिए option मिलता है और एक premium look का false ceiling जो आपको rich fill देगी वो उपर हम लोग ने बनाया है जिसमें जूमड भी लगाए गए हैं अगया है एक चीज और भी बता दू हम लोग वाइड लेंस camera यूज नहीं करते हैं जो भी चीज आपको दिखेगी वो इसकी जो size है वो actual size दिख रही होगी आपको चुकि वहां पर जब आपका ड्राइंग है जो मैंने भ सामने entertainment के लिए आप LCD LED जो भी यूज करते हैं उसके लिए यहां पूरा पैनल बनाया गया है और इसका जो color combination है वो भी देखिए बहुत ही बढ़िया look दे रहा है और दो यहां पर आपको draw मिल जाते हैं जहां पर कुछ आप store कर सकते हैं यह slots भी हां बनाके दिए गया है जो cable की wiring है या आपका AC का wiring होता है या inverter की wiring है वो दिवार के अंदर ही करके देज आती है तो यहां से एक ventilated kitchen और एक spacious kitchen इस price में आपको मिल जाता है वो हम लोग देखते हैं इस flat में जो tiles use की गई है bedroom में drawing room में और kitchen में वो vetrified tiles है और जैसे हम लोग entry लेते हैं kitchen में तो सबसे पहले यहां जो space पूरा आपको मिलता है वो freeze के लिए मिल जाता है आप यहां पे अपना freeze रख सकते हैं यहां switch लगाए गया है उसके बाद यह पूरा space L type में आपको kitchen का space मि लगा के दे रहे हैं इसके अलावा भी यहां आपको ventilation के लिए window मिल जाता है अगर मैं storage की बात करूं तो यहां आपको storage मिलता है space की कमिया आपको बिल्कुल नहीं ख़लने वाली यहां भी आपको space मिल जाता है यहां भी storage दिये गया है और आपको इस तरफ भी space मिलता है यहां भी आप देखिए यहां उपर भी आपको space मिल जाड़ा है यहां sink दिये गया है और एक tray भी यहां दिया गया है अगर आप fruit या vegetable clean करते हैं तो आप यहां पर उसको रख सकते हैं आपस आपको दो तरह के यहां पर दिये गया है एक जल बोड का है एक hot and cold water के लिए है उपर गीजर के लिए points दिये गया है आप वहां अपना गीजर लगा सकते हैं और अगर नीचे के space की मैं बात करूँ तो यह कटले रिवेर के लिए मिल जाता है इसमें जो आपके small utensils हैं cup है spoon है वह bowl है वह आप रख सकते हैं यहां भी storage दिये गया है यहां भी आपको space मिल जाता है और यहां bottle rack के लिए space मिलता है और again यह cabinet आपको storage के लिए मिल जाते हैं अगर हम लोग हमारे kitchen में बड़े container होते हैं वो आप यहां रख सकते हैं और जो भड़ा हुआ cylinder भी होता है उसे भी आप यहां रख सकते हैं यहां से pipe आपके आजाएगी यहां आपका चूला लग जाएगा उसके बाद जो खाली cylinder होता है उसे आप चाहें तो यहां रख सकते हैं यहां भी यह space आपको मिलता है तो एक ventilated kitchen space kitchen, electronic chimney और अगेन window के साथ आपको मिलता है तो एक बहतरीन price बहतरीन flat का parking और lift के साथ अब यहां से मैं आपको दिखाऊँगा अपना जो first bedroom है वो इसके साथ हम लोग ने balcony और attach room दिये यहां आपको इस master bedroom में एक हमने यह wardrobe दिया है अलाकि छोटा wardrobe बनाने का ऐसा अपना कोई मकसद नहीं था इसमें bed का भी space निकलेगा इसलिए यहां पे जो छोटा wardrobe है small wardrobe वो बनाए गया है उपर आपको cabinets मिल जा रहे हैं और इस तरह का again wall paper हम लोग ने यहां दिया है और design अगर दिखा हूं false link की तो एक बहतरीन false link की design again इस master bedroom में आपको मिलता है जो round shape में बनाए गया है इसके साथ आपको cob lights और LED lights दोनों मिलती है और इसी के साथ एक यह आपको attach washroom मिलता है एक बड़ दिखाए आशिस इसमें जो हमने floating यूज़ की है वो anti-skade जो टाइल से वो यूज़ की है यहां आप देखे फुल वर्टाइस यूज़ की गई है बीच में आपका यह highlighter आ गया उपर आपको शावर मिल जाते हैं यहां गीजर के लिए points मिलता है और इस तरफ ventilation के लिए आपको space दिया गया आप यहां exhaust लगा सकते हैं उसके बाद अगर मैं नीचे दिखाओं यहां diverter दिये गए हैं एक ही tap से आपका hot and cold water दोनों आएगा यहां आपको जो वास्विसन है वो मिल जाता है और इधर हम लोगने seat लगाया है इस bedroom के ventilation के लिए यहां gate दी और बैलकेनी का भी size अच्छा खासा काफी white balcony दिखाइए मुझे पर दिखाइए यहां से हम लोग चलते हैं और देखते हैं अपना जो सेकेंड बेद्रूम है वह आई यह अपना सेकेंड बेद्रूम है सबसे पहले फ्लोडिंग दिखाई आशीस इसमें जो हमने टाइल्स यूज की गया है वह वेट्रिफाइड टाइल्स है यहां अगेन आपको वार्ड्रॉप मिल जाता है यह स्पेस आपको मिलता है और वार्ड्रॉप के अंदर आपको जो सेल्फी विव अनाके दिये गए हैं दो स्मॉल ड्रॉड मिल जाता है आपको और उपर भी आपको कैबिनेट्स मिल जा रहे हैं यहां इस तरह का आपको वॉल पेपर मिल जाता है और इसी से जो मिलता जुलता डिजाइन है वो उपर फॉल से लिंक की वो दे गई है अटाच वोश्रूम यहां मिल जाता है वेंटिलिशन के लिए यहां विंडो दी गई है एक बार आप दिखाईए जो वोश्रूम है वो काफी स्पीशियस आपको यह वोश्रूम मिलता है फुल वर्ड टाइल से इसमें यूज की गई है यहां आपको गिजर के पॉइंच मिलते हैं यहां शावर मिल जाता है उसके बाद इदर हम लोग ने जो सीट है वो लगा दिया है यहां आपको टैप मिल जाता है एक ही उस तरफ इस पेस दिया गया है तो अगर मैं इस फ्लैट की बात करूँ तो टू बीच के का फ्लैट जो साठ गज में बना हुआ है मोहन गार्डन द्वारका मोर न्यू देली में यह फ्लैट परता है मैट्र सेशन से तकरीब हन एक से सावा किलोमेटर की दूरी पे यह फ्ल आपको जो कन्वेंस है इरिक्स है ओटो है कैब है वो साड़ा आपको मिल जाएगा रेजिस्ट्री वाले फ्लैट है 80-85% आप इस पे लोन ले सकते हैं और अगर यह फ्लैट आपको अच्छा लगा है या अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करना ना भूले इस फ्लैट क कहीं भी तो फ्रेंड्स दीजे मुझे इजाज़त हम आपसे मिलेंगे अपने एक नए फ्लैट में नए वीडियो के साथ तब तक आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखें क्योंकि आप हैं तो हम हैं आप ही सान्वी एस्टेट है और आप ही से सान्वी एस्टेट है थैंक आप अ